NCERT क्यों इंपॉर्टेंट? अगर आप NCERT ध्यान से पढ़ते हैं, क्या चीज ये करने की कोशिश कर रहा है। NCERT की बुक्स की बात करें तो ये बेसिकली जो NCERT की बुक्स होती हैं, इनका पहले आप इंपॉर्टेंट समझो कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है और हमें इसको इस्तेमाल कैसे करना चाहिए और मिथ क्या होते हैं, राइट। ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंपॉर्टेंट ये है, अब इसको बहुत ध्यान से समझना है। NCERT को लेकर आज एकदम नई नई बातें पता चलेंगी और आपको पता चलेगा कि कोर कहां से निकालना है। जिसको आप छोड़ देते हैं पढ़ते समय वही आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है, और जिसको आप फैक्ट मान के, इंपॉर्टेंट मान के रटते हैं, वो आपके लिए उतना महत्वपूर्ण नहीं रह जाता है। तो ये चीज आप जानना चाहते होंगे कि ये किताबें आप अपना इसको अपनी सक्सेस का कम से कम प्री क्रैक करने में आप इसकी भूमिका को कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं। आगे चलते हैं। तो जो NCERT होती है, नेशनल, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 रिकमेंडेशन के हिसाब से बनी होती है, यानी हमारी राष्ट्रीय जो पाठ्यक्रम फ्रेमवर्क है उसके अकॉर्डिंग बनी होती है। जब UPSC, आप जानते हैं कि राष्ट्र की सबसे बड़ी जो हमारी ये संस्था है एग्जाम लेने के लिए, जो हमें IAS IPS बनाती है, वो जब टेस्ट लेने जाएगी, एक एग्जाम है तो टेस्ट लेने के लिए वो किस फ्रेमवर्क की तरफ देखेगी, पहली बात ध्यान समझिएगा। वो NCERT जो कि नेशनल करिकुलम के हिसाब से, एजुकेशन करिकुलम के हिसाब से, उसकी तरफ वो देखेगी कि भाई इसी को पढ़कर बच्चा अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करता है। यानी ऑब्वियस सी बात है कि NCERT के लिए सबसे ऑथेंटिक जो आपके UPSC Exam ले रहा है उसके लिए जो बेसिक, अगर प्री में क्या चेक किया जाता है, प्री में आपकी अंडरस्टैंडिंग चेक की जाती है, आपका बेसिक कितना क्लियर है, आप सब्जेक्ट की अवधारणाओं को कितना समझ पा रहे हैं, आप गलत को कितना हटा पा रहे हैं। प्री यही होता है, चार ऑप्शन दिए होते हैं, उसमें एक ऑप्शन सही होता है, तीन गलत होते हैं। तो वो ये देखता है कि पढ़ते समय आपने कितना जो है वो डेवलपमेंट किया अपने कॉन्सेप्ट को और कितना आपकी क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट है। तो उसके लिए प्री में वो बेसिकली क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट्स, हम यहां वर्ड यूज करते हैं क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट। वो कहता है पढ़े हो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन पढ़ के तुम समझ कितना पाए हो। मैंने बात को ध्यान समझना, तुमने पढ़ लिया भाई, तो हमने कहा कि सर हमने पॉलिटी पढ़ ली, हिस्ट्री पढ़ ली, वो कह रहा है कि पढ़कर तुम्हारे पास समझ कितनी क्रिएट हुई है। अगर मैं कुछ इंफॉर्मेशन ट्विस्ट कर दूं, कुछ नई इंफॉर्मेशन रख दूं, तो आप इसको कितना जो है वो पकड़ पाते हैं। तो यहां पर जो है वो क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कॉन्सेप्ट का मतलब होता है कि मैं सभी धुंध में अगर डाटा इधर से उधर कर दिया जाए तो भी मुझे समझ में आ जाए कि मैं क्या कहना चाहता हूं या मेरा जो है अवधारणा क्या है। तो क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट प्री का जो है वो ओरिएंटेशन होता है। अगर हम बात करें और UPSC दो चीज चाह रहा है, ये दो रिक्वायरमेंट याद रखिएगा। एक, क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट चाहता है कि जो आपने पढ़ा है उस पर आपकी अवधारणाएं स्पष्ट है कि नहीं है। अवधारणाएं स्पष्ट, डाटा स्पष्ट करने की बात नहीं कर रहा है कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं या नहीं है, अंडरस्टैंडिंग आपकी है या नहीं है। दूसरा कि जब वो एग्जाम लेगा तो वो किसी एक राष्ट्रीय फ्रेमवर्क की तरफ देखेगा और राष्ट्रीय फ्रेमवर्क में नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 जो है वो अभी तक हमारे यहां शिक्षा में चल रहा है। तो यानी NCERTs जो हमारी हैं वो इसी बेस पे काम करती हैं। यानी अगर उसको स्टूडेंट की क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट चेक करना है तो NCERT उसके लिए एक ऑथेंटिक सोर्स हो जाता है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स हमें यहां पर होता हुआ दिखाई पड़ता है। ध्यान से समझिएगा, कई बार इसको स्किप किया जाता है।
अब मैंने जो वर्ड यूज किया है इस पर थोड़ा सा इंफेसिस करो, एक एक शब्द को पकड़ो मेरे, ठीक है, तुम्हें समझ में आएगा UPSC ने इस बार 40% का दायरा बढ़ाकर प्री में इतना ज्यादा क्वेश्चन कैसे उन्होंने प्रिवेल कर दिया, इतना ज्यादा जो है अपना जो है वो इनपुट कैसे दे दिया है, राइट। तो चलिए हम यहां पर बात करते हैं क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट्स की। क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं, यानी कि अवधारणाओं की स्पष्टता किसे कहते हैं और क्यों NCERT मेरी मदद करने जा रहा है और क्यों जो बिगिनर हैं या जिन्होंने इस बार प्री दिया और उनसे गलती हुई या वो नहीं क्रैक कर पाए, वो किस तरह से NCERT का प्रयोग करके अपनी जो सफलता है उसको सुनिश्चित कर सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट्स का मतलब क्या होता है और क्यों NCERT और नेशनल करिकुलम जो फ्रेमवर्क 2005 है, राष्ट्रीय जो पाठ्यक्रम हमारा फ्रेमवर्क है, वो कैसे आपको मदद करेगा, इसकी स्पष्टता आपके दिमाग में होनी चाहिए। चलिए बात करते हैं। जब हम NCERT को देखते हैं तो इसमें हमें दो स्पष्ट विभाजन देखने को मिलते हैं। यहां पर हमें दो पहले से मिलते हैं कि नई वाली NCERT पढ़ें या पुरानी वाली पढ़ें। तो इस पर मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूं, फिर से मैं बता दे रहा हूं कि हम नई की तरफ जाएंगे। क्यों? क्यों? क्योंकि आपका जो UPSC एग्जाम लेगा वो राष्ट्रीय फ्रेमवर्क के हिसाब से लेगा, और जो नई NCERTs हैं जो मार्केट में अवेलेबल है, एग्जाम है, ये क्या है, एग्जाम टेस्ट हो रहा है, तो टेस्ट नॉलेज का किया जाता है ना, अंडरस्टैंडिंग का किया जाता है, और अंडरस्टैंडिंग के लिए मेरे पास एक पाठ्य पुस्तक होनी चाहिए, मेरे पास एक पढ़ने की किताब होनी चाहिए। तो अगर फोटो पुरानी आपको फोटो कॉपी दुकानों में मिलेगी, वो आपको स्कूलों में तो नहीं दी जा रही है ना। तो यहां पर आपको क्या करना होगा कि इसका मतलब है कि वो किस पे इंफेसिस करेंगे, वो New NCERT पर इंफेसिस करेंगे कि जो नई अंडरस्टैंडिंग है। अब पहले यह समझिए कि नई NCERT और पुरानी NCERT में क्या फर्क आता है। जब आप New NCERT जाते तो वो बेसिकली संस्थाओं, इतिहास, भूगोल में होने वाले विकास के क्रम तथा उन पर होने वाले प्रभाव, मेरी बात को ध्यान समझिएगा, एक तो विकास का क्रम, sequence of development and their effects, और उनके होने वाले प्रभावों के बारे में क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा रहा है। समाज पर प्रभाव, पर्यावरण पर प्रभाव, हमारे ऐतिहासिक लेखन पर प्रभाव, समाज संस्कृतियों पर प्रभाव, इनका एक बहुत बड़ा व्यापकता होती है विकास का क्रम, क्योंकि हम एक लोकतंत्र के रूप में, हम एक राष्ट्र के रूप में हम लगातार डेवलप हो रहे हैं, हम लगातार आगे बढ़ रहे हैं। इस बात को समझिएगा, अगर आज की क्लास आपको मेरी समझ में आ गई तो आपको UPSC का ओरिएंटेशन समझ में आ जाएगा, आपको आसान हो जाएगा चीजों को करना। अब यहां मैं जो आज बात करने जा रहा हूं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है, बहुत कोर इशू तैयार हो सकता है, यानी कि जो सीक्वेंस ऑफ डेवलपमेंट है एंड द इफेक्ट्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जानना हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी भी सेगमेंट में। अगर तुम नई NCERT उठाकर देखोगे तो इसमें NCERT में पुरानी NCERT के कंपैरिजन में कुछ बहुत अलग-अलग टॉपिक्स दिए गए, जहां पर पुरानी NCERTs में डेवलपमेंट का जो सीक्वेंस उस पर ज्यादा फोकस किया गया है, यानी विकास के क्रम पे ज्यादा फोकस किया गया। कोई लड़ाई हो रही है उसमें फैक्ट्स ढेर सारे दिए गए हैं, अच्छे अच्छे राइटर्स ने लिखे, बहुत अच्छा लिखा है।
लेकिन जो इफेक्ट्स है, मतलब गाँव पे क्या प्रभाव हुआ, राजा अगर कुछ कर रहा है तो इफेक्ट्स विलेजेस पे क्या हुआ, उस समय टाउन कैसे प्रॉस्परस हो रहे थे, उस समय जो आ, मंदिर आर्किटेक्चर है वो किस तरह से बन रहा था, किस तरह से कला संस्कृति में बदलाव हो रहा था, उद्योगों में क्या बदलाव हो रहा था, यानी इफेक्ट्स क्या हो रहे थे। यानी अगर एक राजसत्ता, इतिहास में कोई एक डायनेस्टी आती है, कोई वंश आता है, कोई भी चीज बदल रही है, तो उसका इफेक्ट्स क्या जनरेट हो रहे हैं। तो यहाँ पर जो है ये पुरानी NCERT में मिसिंग है। यहाँ इफेक्ट्स जो होते हैं, मतलब बिल्कुल नए नए टॉपिक, आपने देखा आर्ट एंड कल्चर आ जा रहा है, किस तरह से नई नई खुदाई हो रही है, किस तरह से साक्ष्य इकट्ठा किए जा रहे हैं, इतिहास का कल, क्रम, कालक्रम कैसे बदल रहा है, तो इन सब के साथ जो इफेक्ट बेसिस है यानी प्रभाव, उसको नई NCERT में फोकस किया गया। जैसे मान लीजिए ज्योग्राफी है, तो जब आप पुरानी ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो उसमें कॉन्टिनेंटल बेस्ड ज्योग्राफी बताई जाती थी, फैक्ट्स होते थे, पहाड़ पर्वत, और अभी आप मार्केट में देखेंगे जो NCERT बेस्ड किताबें लिखी गई उनको उसी बेसिस पे रखा गया है, काफी हद तक वही फैक्ट जो रखे गए। लेकिन अभी आज के समय में आपको ये पता होगा, ज्योग्राफी पढ़ने वाला हर स्टूडेंट जानता है कि आज क्लाइमेटिक चेंज एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आज उसके इफेक्ट्स बहुत ज्यादा माने जा रहे हैं। आज शायद ही इस प्रकृति में कोई हिस्सा बचा हो जिसके ऊपर जलवायु परिवर्तन के प्रभाव ना पड़े हो, चाहे वो राजनीति हो, अभी हमने देखा कॉप 26 में, चाहे वो समाज हो, चाहे वो पर्यावरण हो, चाहे जीव जंतु हो, फ्लोरा फौना, किसी भी चीज पे, हमारे ग्लेशियर से लेकर हमारे समुद्रों तक। तो इसका मतलब है इफेक्ट्स को समझना। मेरी बात को बहुत ध्यान से समझिएगा और आत्मसात करिएगा। अगर आज को मेरी बात आप तक पहुँच जाती है, आपके लिए प्री क्रैक करना बहुत आसान होगा। पुरानी NCERT डेवलपमेंट के सीक्वेंस पे फोकस करती है, विकास के क्रम के बारे में बताती है, लेकिन इफेक्ट्स मिसिंग है। जिस तरह के कंटेम्प्रोरी इफेक्ट्स आ रहे हैं, तो अनिश्चित काल के लिए बंद कर दिया गया, इसका मतलब है जलवायु परिवर्तन और जिस तरह से प्रदूषण और हमारे समाज में होने वाले प्रभाव हैं वो एक अलग ही स्तर पर जा रहे हैं। एक बहुत बड़ा मुद्दा बनता चला जा रहा है। वैश्विक स्तर पर जो है इतने बड़े बदलाव हो रहे हैं, तमाम जीव जंतु विलुप्त होते चले जा रहे हैं, इंडेंजर्ड कैटेगरीज रेड लिस्ट में बढ़ती चली जा रही है। इसका मतलब है हमें डेवलपमेंट के सीक्वेंस के साथ साथ इफेक्ट्स पे बहुत ज्यादा फोकस करने की आवश्यकता है। इस बात को आप समझिएगा। नई NCERT काफी हद तक इसको जस्टिफाई करती है और जस्टिफाई करने के लिए उन्होंने इसका स्ट्रक्चर चेंज किया। पुरानी NCERT में जहाँ स्ट्रक्चर देखते हैं आप कि बीच में एक लाइन ड्रॉ करके फैक्ट्स के बेस पे दिया गया, नई NCERT में जब आप जाते हैं, चाहे आप ज्योग्राफी पे देखें, तो ढेर सारे नए नए फिगर्स, नए नए जो है वो डायग्राम्स, नए नए तरीके, पेंटिंग्स, इन सबको इन्वॉल्व किया गया है। आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, फिगर्स के माध्यम से इसमें नई नई चीजों को एड ऑन करके बताया गया है कि क्या क्या चीजें इसमें हैं। तो इसके माध्यम से आप देखिए नए नए कंटेम्प्रोरी फिगर्स दिए गए हैं, ताकि अब ये क्यों बताए गए हैं। अब बताया जा रहा है कि उस समय की जो नीतियाँ थी, वर्तमान समय में आदिवासी समुदाय के ऊपर क्या-क्या प्रभाव पड़े। अभी आपने देखा कि प्रधानमंत्री ने आदिवासी समुदायों के लिए एक अलग जो है सम्मान दिवस से लेकर उनके उत्थान के लिए तमाम तरह की बातें की, कानून में बदलाव किए। तो इस तरह से अगर हम देखते हैं तो नई NCERT सिर्फ हमें यह नहीं बताती कि राजसत्ताएँ कैसे काम कर रही थी, युद्ध कैसे हुआ, किस क्रम में हुआ, साथ ही यह भी बता रही थी कि समाज के अन्य हिस्सों में क्या-क्या प्रभाव उसके उत्पन्न हो रहे थे। जिस स्टूडेंट को यह समझ में आ जाएगा उसके लिए प्री क्रैक करना बहुत आसान हो जाएगा और UPSC में उसकी जो जर्नी होगी बहुत स्मूथ हो जाएगी। NCERT उसको बहुत मदद करना शुरू कर देंगी। नेक्स्ट आ जाते हैं, तो ये हुआ कि हमें नई NCERT पढ़नी है और हमें दो चीजों का ध्यान रखना है, एक डेवलपमेंट सीक्वेंस पे हमें जाना, क्रोनोलॉजी ऑफ डेवलपमेंट, और दूसरा हमें इफेक्ट्स को ध्यान रखना है, कॉज एंड इफेक्ट। इफेक्ट के साथ कॉज भी ये काफी हद तक जो है यानी प्रभाव, कारण और प्रभाव, ये लगातार इस पर अपना जो है इंपैक्ट क्रिएट करते हैं। क्लियर हुआ? तो ये धारणा तो तय हो गई कि हमें इसको कैसे इस्तेमाल करना है। ये तीन चीजों का आप ध्यान रखिएगा, आपके लिए UPSC बहुत ही आसान हो जाएगा। आप किसी भी ऑप्शनल पॉइंट को उठा लें, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, राइट। नेक्स्ट वन, अब जब हम NCERT पढ़ते हैं, मान लीजिए हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, कुछ भी आप पढ़ रहे हैं, तो जब यहां जैसे अभी किसी बच्चे ने पूछा कि NCERT की इकोनॉमी के लिए कौन सी बुक लें, यानी इसके दिमाग में है कि NCERT कोई एक पार्ट पढ़ना है। मैंने कई लोगों से बात की, आप ध्यान से सुनिएगा, तो उन्होंने क्या कहा कि सर ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ लो। आपसे भी मुझे बताना कि अगर मेरी बात सही है तो मुझे हाँ या ना में जवाब देना। सर ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ लो, मोर देन इनफ है, ठीक है, ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ लो, मोर देन इनफ है, इसी में तो सब दिया हुआ है। क्लियर है? आपने भी ये पढ़ा होगा, सुना होगा, मुझे बताएं क्या आपने भी ये पढ़ा सुना है कि NCERT पूरी पढ़ने की जरूरत नहीं है, ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ लो, मोर देन इनफ है, हो जाता है काम। ये मुझे उस बंदे ने कहा जो प्री एक बार क्वालिफाई कर चुका था, इंटरव्यू तक पहुंचा और इस बार उसका प्री नहीं निकला। ये उस बंदे ने मुझसे कहा था, अरे सर इलेवन ट्वेल्थ की बहुत है, आप कहां ये छोटे छोटे बेसिक पढ़ाते हैं, टाइम का वेस्टेज होता है। ये उसने मुझसे कहा था जब उसका इंटरव्यू का रिजल्ट नहीं आया, रिजल्ट नहीं हुआ इंटरव्यू का, अगली बार प्री दिया और उसका प्री नहीं निकला इस बार, ठीक है। तो मैंने अब उससे पूछा कि अब बताओ मेरी बात सही थी या नहीं सही थी। हम्म, चलिए अब जरा देख लीजिए, इसमें मिथ को तोड़िए। कम से कम हिस्ट्री, अगर मैं यहां बात करूं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये तीन किताबें ऐसी हैं जहां पर दो कैटेगरी है, एक सिक्स टू टेन, या इसमें भी मैं सिक्स टू एट की कैटेगरी बना दूं और एट टू टेन की कैटेगरी बना देता हूं, ठीक है। ये मैं बना देता हूं इसमें सिक्स टू एट की कैटेगरी और एट टू टेन की कैटेगरी, फिर इलेवन ट्वेल्व की कैटेगरी। अब आप समझना, आप चूंकि क्या होता है, आपको बताने वाले और आप पढ़ने वाले, आपको यह लगता है कि हमें फैक्ट्स कलेक्ट करने हैं UPSC में और इन फैक्ट्स को कलेक्ट करके हम काफी कुछ अच्छा कर सकते हैं, राइट। हम इस फैक्ट्स को कलेक्ट करके काफी कुछ अच्छा कर सकते हैं। लेकिन जरा ध्यान समझना, अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि आप UPSC में अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट होती है। जो प्री होता है वो कहता है कि जो आपने पढ़ा है उसमें कॉन्सेप्ट्स क्या क्लियर हैं, क्या अगर मैं आपको चार जो है वो फैक्ट दूं, उसमें से चार कॉन्सेप्ट दूं, उसमें से अप्रोप्रिएट यानी मोस्ट एक्यूरेट कॉन्सेप्ट को आप हमारे लिए जस्टिफाई कर सकते हैं। इसका कॉन्सेप्ट ये होता है। कॉन्सेप्ट का मतलब होता है कि किसी भी स्थिति में मैंने उसकी अवधारणा को, उसके अंडरस्टैंडिंग को जो है वो डेवलप कर लिया है। अब जरा ध्यान से इसको समझिएगा।
जब आप इसको इस नजरिए से पढ़ते हैं ग्यारहवीं बारहवीं, आप अंदाजा लगाइए अंडरस्टैंडिंग क्या होती है। जरा ध्यान समझिएगा, अंडरस्टैंडिंग क्या होती है। अंडरस्टैंडिंग में किसी छठी क्लास के बच्चे को अचानक से ग्यारहवीं क्लास में एडमिशन दे दिया जाए, बोला नहीं अब आपको कैलकुलस पढ़नी है जनाब, अब आपको जो है वो, अ, पृथ्वी के वायु क्षेत्र पढ़ने हैं, दाब क्षेत्र पढ़ने हैं, प्रेशर ग्रुप्स के बारे में पढ़ना है, तो उस सिक्स क्लास के बच्चे का क्या होगा? हो सकता है माता पिता के मार खाने की डर से, अब जरा मेरी साइकोलॉजी को समझिएगा जो पॉइंट है, हो सकता है उसको रट भी डाले, उसको याद भी हो जाए किसी तरह, लेकिन उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं हो पाएगी। याद हो जाए तो अगर वही क्वेश्चन उससे पूछ लिया गया तो हो सकता है डर के मारे वो रिप्लाई कर भी दे, लेकिन यह तय है कि अगर उससे तथ्यों को जो है वो तोड़ा मरोड़ा जाए, आप जो है वो इधर उधर किया जाए, तो वो इसका जवाब नहीं दे पाएगा। ये एक ऐसा फैक्ट है जिसे आपको समझना ही पड़ेगा। यानी अंडरस्टैंडिंग और फैक्ट को मगअप कर लेना यानी रट लेना दो अलग-अलग चीजें होती हैं, और अंडरस्टैंडिंग एक क्रम, एक सीक्वेंस में डेवलप होता है। आपने, आपके साथ अगर मैं आपसे कहूं, जैसे मान लीजिए आप में से कई बच्चे इसमें मुझे सुन रहे होंगे जो भी अंडर ग्रेजुएट होंगे, ठीक है, या अभी इलेवन ट्वेल्थ में होंगे, अगर अचानक से मैं उन्हें ऑप्शनल की बहुत भारी भारी किताबों के नाम बता दूं, दे दूं, ठीक है, तो वो क्या होगा, घबरा जाएंगे, क्योंकि अभी उनका उससे कोई भी परिचय नहीं हुआ है। लेकिन अभी किसी सीनियर बच्चे को तो उसके लिए वो आसान होगा। तो इसका सीधा सा मतलब होता है कि हमें एक सेगमेंट, एक जो है वो चीजें डेवलप करने में टाइम लगता है। जब आप इन बेसिक किताबों के साथ जाते हैं, राइट, जब सिक्स टू एट या एट टेन तक जाते हैं, तो बेसिकली स्पेशली ये जो कैटेगरी ग्रुप है, आपको लगता है कि यार ये बेकार है, ये सारी चीजें यहां तो मिल जाती हैं, मिल तो जाती हैं, लेकिन डेवलपमेंट होने के क्रम में नहीं आती हैं। इन जो सिक्स, सिक्स, सेवंथ, एट्थ की किताबें हैं उसमें बहुत सी ऐसी बातें की गई जो आपसे बातचीत करते हो आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करती है। यह तय करना पड़ेगा कि फैक्ट या ढेर सारे इंफॉर्मेशन और अंडरस्टैंडिंग, ये दो कैटेगरी स्थापित की गई है। बहुत से चैप्टर यहां से यहां जाते हैं, वही पृथ्वी की अंतरतम की संरचना इलेवेंथ क्लास में भी हमें मिलती है, वही हिस्ट्री हमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में भी हमें मिलती है, वही कर्नाटक की लड़ाई, मैसूर की लड़ाई, वही जो है वो, अ, चार्टर क्या होता है। लेकिन जो सिक्स सेवंथ एट्थ क्लास की है NCERT, वो अंडरस्टैंडिंग की, और NCERT खुद ये कहता है, NCERT खुद ये जो है वो अपनी पहली लाइन में बता देता है कि इन किताबों का बेसिकली हमारा पर्पस क्या है। The success of this effort depends on the step that school principal and teachers will take to encourage children to reflect on their own learning and to pursue imaginative activities and question. NCERT कहता है, राइट, और ये कहता है कि इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होनी चाहिए रादर देन की फैक्ट्स को रटने के। तो यहां पर क्या होता है, बहुत सी ऐसी ऐसी चीजें हैं, ऐसे ऐसे क्वेश्चन दिए होते हैं जो आपको थिंकिंग प्रोसेस में लेकर जाते हैं। लर्निंग स्टेज मानी जाती है एनएलपी के हिसाब से भी, ये एज लर्निंग स्टेज मानी जाती है। तो UPSC क्या करता है, कई बार वो समझता है कि भाई ये स्टूडेंट आपकी टेंडेंसी को बहुत अच्छी तरह जानता है, आप क्या पढ़ रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, उसकी पूरी नजर है आपके ऊपर।
ठीक है, कौन सी फोटोकॉपी चल रही है, कौन सी नहीं चल रही है, वो सब कुछ सारी चीजों के बारे में वो जानता है। तो वो क्या करता है, वो जानता है कि भाई ये पार्ट टाइम जो है बचाना चाहता है, ये पैराशूट स्टूडेंट है, अभी आया है सटासट दो महीने में NCERT खत्म करके जो मास्टर बन जाएगा। तो हमें क्या करना है, हमें बेसिक क्वेश्चन लेने हैं। आपका फोकस था यार ग्यारहवीं बड़े भैया ने बताया, वो चार साल तैयारी कर चुके हैं कि यार क्विक कर लो। अच्छा, हमें क्विक शब्द बड़ा अच्छा लगता है, मेरे पर बड़ा दबाव आता है, वो जांग सर क्विक क्विक खत्म कर दिया करिए ना, जल्दी जल्दी खत्म कर दिया, ठीक है कोई बात नहीं है। तो मैगी ज्यादा दिन खाओगे तो तुम्हारा पेट भी उसी हिसाब से खराब होगा, टेंशन वाली बात नहीं है। UPSC मैगी नहीं है, और UPSC मैगी स्टूडेंट को यानी पैराशूट स्टूडेंट को जो भी अचानक से जंप करके उनको हटाना चाहता है। वो चाहता है कि ऐसे लोग इसके साथ जुड़े जिनके अंदर पेशेंस है, जिनके अंदर परसिस्टेंस है, लगातार काम करने की क्षमता है, धैर्य है, वही लोग इसमें जुटे। तो वो कहता है कि डेवलप योर अंडरस्टैंडिंग। तो ये बुक जो होती है वो अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए होती है और इनको हॉलिस्टिक वे में पढ़ना चाहिए। हॉलिस्टिक वे का मतलब होता है कि इनकी समझ के साथ आगे चलकर आप जाएंगे तो आप देखेंगे इलेवेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास में जो 80% चीजें हैं वो रिप्लिकेट होती हैं, लेकिन चूंकि आप अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कर चुके हैं, आप वहां तक पहुंच चुके हैं, तो वो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। रेडी? यहां पर आप समझ गए। तो अब आपको क्या करना है, नई NCERT या पुरानी NCERT? नई। नई क्यों? क्योंकि आपको क्रोनोलॉजी ऑफ डेवलपमेंट जानना है। अगर आप नहीं जान पाएंगे तो कभी अंडरस्टैंडिंग समझ ही नहीं पाएंगे। तो यहां पर भी development, chronology of development and cause and effect, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यही अंडरस्टैंडिंग का बेस होता है। और दूसरा, ये जो बेसिक एनसीईआरटीज हैं ये आपको अंडरस्टैंडिंग में लेकर जाती हैं कि मुझे अंडरस्टैंडिंग कैसे करनी है। अगर आप इसको जो है छोड़ रहे हैं तो आपके लिए बड़ी दिक्कत आ जाएगी। अगला हम स्टेप लेते हैं, नेक्स्ट स्टेप। जब आप इसको पढ़ें तो इसको हॉलिस्टिक वे में पढ़ें और हॉलिस्टिक के साथ BTL, between the line. BTL का मतलब होता है कि इसमें आशय को समझना। आशय मैंने पहले बताया था, जैसे पीके ने कहा था कि I love fish, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप फिश को बहुत प्यार करते हैं, इसका मतलब आज लंच या डिनर में मछली खाई जाएगी। आशय बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जो आशय का मतलब होता है कि रेफरेंस क्या है इसका। ये UPSC रेफरेंस के लिए जाना जाता है। जनरली क्या होता है कि जब हम इसको लाइन बाय लाइन पढ़ने शुरू कर देते हैं तो हम इसको सोचते हैं कि फैक्ट्स का हम नोट्स बना लेंगे और हम याद कर लेंगे। हिमालय की चोटियां कौन सी ज्यादा ऊंची हैं और कौन सी नहीं है, श्रेणियां कहां कहां पाई जा रही, नदियां कौन सी दाएं से आ रही बाएं से आ रही है, ये हम सोच रहे हैं कि और बच्चे करते हैं इस तरह, हम अगर कर लेंगे तो हमारा जो है ज्योग्राफी का क्वेश्चन निकल जाएगा। वॉर कौन कौन सी हुई मेडाइवल टाइम में, एंशिएंट टाइम में, हमने याद कर लिया, हो जाएगा। कौन कौन सी डायनेस्टी थी, कौन कौन से उसके राजा थे, संस्थापक थे, हमारा हो जाएगा। लेकिन जब आप UPSC का क्वेश्चन देखे होंगे, अगर आपने देखा होगा ध्यान से, तो अप्लाइड पार्ट पे जा रहा है, वो आशय पूछ रहा है।
ठीक है, वो बातें इसके बारे में कर रहा है कि मान लीजिए मंदिर वास्तु के डेवलप होने के पीछे क्या क्या कारण थे, राजनैतिक जो है आर्थिक कौन कौन से कारण उपलब्ध थे हमारे पास, या अगर हम डेमोक्रेसी को डेवलपमेंट होने के पीछे हमारी राष्ट्र निर्माण की कौन कौन सी भावनाएँ जो है वो संलग्न थी। ठीक है, कल्याणकारी राज्य में कल्याण शब्द से क्या तात्पर्य है आपका, तो वो क्या होता है, वो इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, यानी वो आशय, जब हम तात्पर्य मीनिंग वर्ड यूज करने लगते हैं तो वो क्या करता है, वो किसी एक चीज के साथ उसका डेवलपमेंट पर्सपेक्टिव पूछना शुरू कर देता है। तो डेवलपमेंट पर्सपेक्टिव जैसे ही वो पूछना शुरू कर देता है, बीटीएल बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, बिटवीन द लाइन। यानी टीचर की ज़िम्मेदारी है, स्टूडेंट जो पढ़ रहा है उसकी ज़िम्मेदारी है कि वो पढ़ी गई बात का आशय निकाल सके। तो जो स्टूडेंट बीटीएल बेस पे काम करेंगे, यानी बिटवीन द लाइन, उसका तात्पर्य समझते हुए अंडरस्टैंडिंग मीनिंग क्या है, what is the meaning of this, ये क्या कहना चाहता है, ठीक है, किस तरह से जा रहा है। मान लीजिए आज हम जो है जलवायु परिवर्तन को लेकर इतना कंसर्न है, क्या भारतीय परंपराओं में यानी इंडियन कल्चर में कुछ ऐसा रहा है जहाँ पर हम वसुधैव कुटुंबकम हमने जो कहा था उसके पीछे हमारे पास एक हमारी लाइफ स्टाइल थी? क्या हमारा खान पान, पहनावा, हमारे कपड़े कुछ इस तरह से थे जो प्रकृति के अनुरूप थे, जो एनवायरमेंट पे कोई भी निगेटिव फुटप्रिंट नहीं जो है वो डालते थे? हम मिनिमलिस्टिक थे, यानी मिनिमलिस्टिक का मतलब हम मिनिमम जो है वो रिक्वायरमेंट पे काम किया करते थे। आगे चलकर गांधी भी यही कहते हैं कि न्यूनतम जरूरतों की पूर्ति का ही उद्देश्य हमें प्रकृति से लेना चाहिए। तो इसका सीधा सा मतलब है क्या हम भारतीय आज समस्याओं, हम आपने देखा कि ग्रेटा ने भी कहा कि भाई ब्ला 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 हुआ, कुछ हुआ नहीं, और कॉप 26 में ढेर सारे लोग जुड़े, उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की, फिर चले गए। 21 में भी, 22 में भी, 23 में भी हर साल यही करते हैं वो। तो इसका सीधा सा मतलब है क्या भारतीयों के पास इसका सॉल्यूशन है? तो इसके लिए आपको पीछे जाना पड़ेगा। आशय का मतलब होता है उसके तात्पर्यों को समझना, और ज़िम्मेदारी होती है टीचर की वो एक सब्जेक्ट से दूसरे सब्जेक्ट के साथ जोड़े। बीटीएल के बाद आता है इंटरलिंक करना। पहली बात जो आप पढ़ रहे हैं उसको आप उसके आशय के साथ पढ़े, और दूसरा अन्य सब्जेक्ट के साथ उसको जोड़ें। ठीक है, अन्य सब्जेक्ट के साथ उसको जोड़ें, लिंक करने की क्षमता, और वहीं के वहीं पढ़ा जा रहा है भूगोल, लेकिन क्या मैं इसको इतिहास या अर्थव्यवस्था से जोड़ सकता हूँ? अर्थव्यवस्था को क्या मैं समाज के साथ, इकोनॉमी को सोसाइटी के साथ जोड़ सकता हूँ? कहाँ कहाँ जोड़ सकता हूँ? कनेक्टिविटी क्या है, संघर्ष क्या है, वो हमें दिखाई पड़ता है। तो दूसरा होता है इंटरलिंक, और तीसरा होता है NCERT खुद अपने आप में 2000 से ज्यादा पेजेस, जब ये सारी किताबें इकट्ठा करोगे तो तुम्हें इतना भारी बंडल दिखाई पड़ेगा। अब प्रश्न है कि इतना भारी बंडल, इतनी ढेर सारी इंफॉर्मेशन, इसमें भी ढेर सारी अंडरस्टैंडिंग, उसको लेकर कहां है? तो उसके लिए आप क्या करते हैं, उसके लिए सिंपल आपके पास एक स्मार्ट नोट मेथड होना चाहिए, स्मार्ट नोट्स मेथड होना चाहिए। क्यों? ये 2000 से ज्यादा पेजेस जब तुम छप्पन से ज्यादा किताबें इकट्ठा करते हो और जब इनका गट्ठर लगाते हो, किसी दिन NCERT का गट्ठर लगाना उठती नहीं है आसानी से, तो इतना इंफॉर्मेशन दिमाग में आएगा कहाँ से, कैसे हम भरेंगे, ठीक है, किस तरह से करेंगे कि हमें इसको बार बार रिवाइज करना होगा। क्यों? क्योंकि अंडरस्टैंडिंग करने के लिए, इंटरलिंक करने के लिए जो रिवीजन होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट शर्त है। अगर जो रिवीजन नहीं कर सकता वो जोड़ ही नहीं पाएगा, वो क्लिक ही नहीं करेगा। जो बीटीएल नहीं जानता वो कभी भी इंटरलिंक नहीं कर सकता, और जो इंटरलिंक नहीं कर पाएगा वो एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट के साथ जोड़कर उसका जो है वो तात्पर्य नहीं निकाल पाएगा। तो अगला होता है स्मार्ट नोट मेथड। इस तरह से NCERT पढ़ी जाती है। ये होता है NCERT पढ़ने का बिल्कुल सही मेथड, यानी बिटवीन द लाइन, यानी कि जो आशय समझते हो, इसकी मीनिंग को समझते हो, कहना क्या चाह रहा है। अब एक पेज लिखा हुआ है लेकिन मेरे लिए दो वर्ड ही बहुत इंपॉर्टेंट है, दो कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, हो गया मेरा काम। दूसरा इंटरलिंक करना, मेरा एक सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट का लिंक कैसे कर सकते। इस बार इकोनॉमी का क्वेश्चन देखिए आप, इकोनॉमी का कोर इकोनॉमी का क्वेश्चन लेकर उन्होंने कीन्स इकोनॉमी के साथ जोड़ा, उन्होंने वेलफेयर इकोनॉमिक्स के साथ जोड़ा, उन्होंने सोशल इकोनॉमिक्स के साथ जोड़ा, कितना उन्होंने जो है इंटरलिंक किया इधर से उधर, राइट। और स्मार्ट नोट मेथड, जैसे हम लोग पढ़ाते समय L W M I method का यूज करते हैं, less word more information method, एक ऐसा मेथड जिसके बाद शुरुआत में जब बच्चे आए तो उनको थोड़ी दिक्कत हुई, लेकिन जब सीख गए वो तो अब वो इसी के ही पारंगत हो गए, उनको यही मेथड मैं पूरा पढ़ाता ही हूं। आज भी एक ऐसा टीचर जो खुद अपने हाथ से नोट्स बनाता है और पढ़ाता है, वो एल डब्ल्यू एम आई मेथड हमने यहां डेवलप किया। So this is very important. ये तीन चीजें याद रखिएगा अगर आप NCERT के मास्टर बनना चाहते हैं, अगर आप, अ, जो है वो प्री में 50% क्वेश्चन को हिट करना चाहते हैं, यानी कि आप लगभग प्री निकालने की स्थिति में होना चाहते हैं, तो आपको NCERT सिर्फ एक बुक नहीं पढ़नी, आपका पूरा विमर्श रहता है NCERT पढ़नी है कि नहीं पढ़नी है। तो यहां पर आपको क्या करना है, बीटीएल मेथड, ठीक है, राइट, बीटीएल मेथड, इसके बाद इंटरलिंक करना, इसके बाद स्मार्ट नोट मेथड यानी कि एलडब्ल्यूएमआई, टीएम जो हम लोग थॉट मैपिंग सिखाते हैं, नोट आर्ट सिखाते हैं, वो चीजें आपके साथ होनी। जब ये तीनों चीजें मर्ज करोगे, NCERT तुम्हारे प्री को क्रैक करने में तुम्हारे साथ कंधे से कंधा मिला लेगा। अदरवाइज ये इंफॉर्मेशन का इतना बड़ा बंडल है जिससे आप कभी भी आप बाहर नहीं निकल पाओगे। इन किताबों में एक खास बात लिखी गई है, ध्यान से पढ़ना, और ये जरूरी भी है, NCERT उठाने वाले हर व्यक्ति का उत्तरदायित्व इसको पढ़े। These aim imply considerable change in the school routines and mode of functioning. NCERT कहता है Flexibility in the day, uh, daily timetable is as necessary as rigorous in implementing the annual calendar so that a required number of teaching days actually devoted to the teaching. और ये कहता है कि इसके बाद ये कहता है कि हम यहां कोशिश कर रहे हैं कि बच्चे जो है वो अपनी सोचने की क्षमता में जा सकें। कहता है कि हम केवल रॉट लर्निंग नहीं कराना चाहते कि आप केवल एकेडमिक बुक पढ़ो, आप अंडरस्टैंडिंग करो। और NCERT की किताबें एक्चुअली में आपको अंडरस्टैंडिंग की तरफ लेकर जाती हैं। ये इस एग्जाम का एक पर्पस है, ये नेशन बिल्डिंग प्रोसेस है, एक राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया है। और जब आप सोचोगे ही नहीं, आप केवल एग्जाम के भय से नहीं निकल पाओगे, तो कभी भी आप राष्ट्र की ना तो चुनौतियां समझ पाओगे और ना ही उसके समाधान के लिए अपने आप को प्रेरित कर पाओगे। एलियन नहीं आएगा इस राष्ट्र का समाधान करने, ये हमें और आपको मिलकर करना है। लेकिन हम तब कर पाएंगे जब अपने राष्ट्र की समस्याओं को लेकर हमारे अंदर चेतना होगी, अवेयरनेस होगी। तो ये बड़ा एक डेप्थ की बात होती है कि हमें हमारी शिक्षा को एक मकसद देना है। और कम से कम जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं या जो UPSC की तैयारी का सपना देखना चाहते हैं, उनसे मेरा निवेदन है, उनसे मेरा आग्रह है, रिक्वेस्ट है कि वो अपने अंदर राष्ट्रीय चेतना को जरूर लेकर आए, क्योंकि ये सर्विस तुम्हें संविधान के अंतर्गत इतनी शक्तियां देती हैं कि तुम हजारों लाखों की जिंदगियों में बहुत बड़ा चेंज लेकर आ सकते हो। लेकिन वो चेंज की शुरुआत तुम्हारे अंदर से होनी चाहिए, तुम्हारे अपने विचारों में तुम्हारे नेशनल बिल्डिंग प्रोसेस होना चाहिए।
एक जो राष्ट्र निर्माण, तुम्हारा योगदान क्या होगा ऑफिसर बनके, इस शक्ति का प्रयोग कैसे करोगे लोगों की जिंदगी को पॉजिटिव करने में, हमेशा इसका ध्यान रखना और NCERT को इसी रूप में पढ़ना। BTL, interlink and smart node method, NCERT आपका हो जाएगा और एनसीईआरटी प्री को निकालने में आपको कोई भी हिचक नहीं होगी।